और छत्तीसगढ़ में विधानसभा के चुनाव होने के बाद अब सभी की नजरें तीन दिसंबर को आने वाली नतीजों पर टिकी हुई है। कांग्रेस एक बार फिर से सत्ता में वापसी करेगी या नहीं करेगी, हालाँकि कांग्रेस ये दावा जरूर कर रही है, लेकिन नतीजों से पहले कांग्रेस में सीएम पद को लेकर दावेदारी का दौर शुरू हो गया है। सूबे के उप मुख्यमंत्री टी एस सिंह देव ने सीएम पद पर दावा कर दिया है। उनका कहना है कि अगर इस बार सीएम नहीं बनाए तो मैं अगला चुनाव नहीं लड़ूँगा। अब इस मामले में कांग्रेस के एक और दिग्गज नेता और फिलहाल मंत्री भी हैं, कवासी लखमा ने बड़ा बयान दिया है। दरअसल कांग्रेस सरकार बनने पर सीएम किसे बनना चाहिए, इसको लेकर के जब मंत्री कवासी लखमा से सवाल किया गया तो उन्होंने सीएम पद के लिए वर्तमान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का समर्थन किया। कवासी लखमा ने कहा कि मेरी राय से आगे भी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को होना चाहिए। टीएस सिंहदेव, दीपक बैज बड़े नेता है, लेकिन मैं दरी बिछाने वाला और झंडा उठाने वाला कार्यकर्ता हूं। कांग्रेस पार्टी मुझे जो भी काम देगी वो मैं ईमानदारी से करूंगा। टीएस सिंहदेव और दीपक बैज की अपनी अपनी राय हो सकती है, लेकिन मेरी राय में आगे भी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को होना ही चाहिए।
इसलिए तो जीएसटी में सार में वोट नहीं पड़ा है। कभी भी इतना प्रधानमंत्री बने देश में, देश का नियम कानून कहती है, कोई शिकायत करने से करना है। इन लोग कल ऊपर से जीएसटी जीएसटी लगा के ये जो व्यापारी लोग को जो परेशान किया जा रहा है, व्यापारी अपना मेहनत करके बाल बच्चे को छोड़ के बाजार, मोवा, टोरा रात दिन मेहनत करके कर रहे हैं, उसके ऊपर परेशानी करने से व्यापारी लोग बहुत परेशान है। इसलिए छत्तीसगढ़ में तो सरकार बनेगा। मैं अभी मध्य प्रदेश में मंदिर दर्शन करने गया था, मेरे पास वहाँ फोर्स थे, वहाँ पूरा अधिकारी कांग्रेस को वोट दिया है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना, ये पूरा सरकार आज बदलने जा रही है। और व्यापारी इस देश का ऋण का हड्डी है, उनको कितना परसेंट करोगे?